हेलो नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज मुरक्कबात का टॉपिक लेकर आया हूँ मैं मरहम। मरहम बनाने का क्या तरीका है? मरहम यानी ऑइंटमेंट, जो दर्द, फुंसी फोड़े, एलर्जी, स्किन डिजीज़, दांत, खाज वगैरह इनमें इस्तेमाल किया जाता है, जो लगाने की दवाई है। तो इसमें है marhamnasoor, यानी नासूर पर लगाने वाला, नासूर में की बीमारी में काम आने वाला मरहम। इसकी वजह तस्मिया है, ये मरहम जो है नासूर में इस्तेमाल होता है और बहुत ही मुफीद है, इसीलिए इसका नाम marhamnasoor रखा है। इसका अफ़ाल है मुदम्मिल करूह, यानी ज़ख़म को भरने वाली दवाई है ये। मौके इस्तेमाल है, नासूर में मुफीद है। जुज़े ख़ास है इसका मुर्दार सिंह, यानी लेड ऑक्साइड। इसके अज्जा हैं मुर्दार सिंह, जर्द चोब, ये लेनी है तीस तीस ग्राम, और रोगन गुल पंद्रह एम एल, और मोम सफ़ेद ये साठ ग्राम। इसके बनाने का तैयारी तरीका जो है वो ये रहेगा कि पहले जो है ये मुर्दार सिंह और जर्द चोब को जो है बारीक पीस लें, बहुत बारीक करनी है इसको, कपड़ छन कर लें बिल्कुल। और कपड़ छन करने के बाद में जब सफ़ो हो जाए बिल्कुल, रोगन गुल और मोम सफ़ेद को <clears throat> कढ़ाई में कढ़ाई में या किसी दूसरे बर्तन में रखें, इसको आंच पर रखें, हल्की आंच पर। जब मोम पिघल जाए तो इसके उतार कर और सफ़ूफ डालकर खूब अच्छी तरह से इसको खरल कर लें। और खरल होने के बाद में ये बिल्कुल गाढ़ा ऑइंटमेंट की तरह, मरहम की तरह हो जाएगा। जब ये बिल्कुल एकजा हो जाए सब, तो इसको किसी बर्तन में महफूज कर लें। अब इसका तरकीब इस्तेमाल क्या है, ये नासूर को जो है ना पहले नीम के पत्तों का पानी गर्म करके उससे धो लें अच्छी तरह से, और फिर ये मरहम लगाएं। इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और इसको जो है करीब करीब सभी कंपनियां बनाती हैं, ये रेडीमेड भी मिलता है। बाकी आप जो है घर पे बनाएं और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा रहेगा। जो नए व्यूवर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया।